हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम सलवार में चून किस तरह से डालते हैं वो देखेंगे। ये देखिए, मैंने हमने अटैच कर ली है, एक दूसरे को इस तरह से सामने रखेंगे और सलवार के घेरे को साइड में इस तरह से डॉट लगाएंगे, इधर के साइड से भी डॉट लगाएंगे। जहाँ पे हमने डॉट लगाए हैं वहाँ से ही हमें प्लेट्स को लेते हुए मैनी तक ले जाना है। ये देखिए, यहाँ से यहाँ तक कपड़े को हम बराबर रखेंगे। जहाँ पे हमारा डॉट है उस डॉट को हमें इस तरह से उठाना है और डेढ़ इंच पे इस तरह से फोल्ड करना है। ये देखिए, इस तरह से हमने ये डेढ़ इंच की प्लेट को यहाँ पे तैयार कर लिया है। डेढ़ इंच की प्लेट लेंगे और उसके बाद की प्लेट्स हमें सब आधे आधे इंच की लेनी है। इसी तरह से हम मैनी तक प्लेट्स लगा लेंगे। पहले हम इधर की साइड लगाएंगे और फिर इधर की साइड लगाएंगे। सामने वाली साइड पे हमने डेढ़ इंच का प्लेट ले लिया है। आप सिलाई चलाते हुए हमें पूरी प्लेट्स ले लेनी है। आधे आधे इंच के फासले पे हम पूरी प्लेट्स ले लेंगे। पूरी प्लेट्स हमें इसी तरह से लेनी है। सिलाई चला लेंगे। इसी तरह से हम ये आधे आधे इंच की प्लेट मैनी तक लेनी है। सामने की प्लेट्स ले, लेते हुए हम पूरी चून को तैयार कर लेंगे और फिर बेल्ट अटैच करते टाइम पे पीछे की साइड पे घेर अगर बड़ा हो गया है तो पीछे की जो मैनी है वहाँ पे हमें आधे इंच की प्लेट लगानी है। ये देखिए, एक साइड की हमारी प्लेट कंप्लीट हो गई है। अब दूसरे साइड की प्लेट लेंगे। जिस तरह से हमने इधर के साइड की प्लेट ली है उसी तरह से हमें इधर के साइड पे भी आधे आधे इंच की प्लेटें लगा लेनी है। पहले आधे आधे इंच की प्लेट हम पहले ले लेंगे और फिर बाद में लास्ट में हम डेढ़ इंच की प्लेट लेंगे, क्योंकि हमारी ये दूसरी साइड चालू है। पहली साइड पे हमने पहले से ही डेढ़ इंच की प्लेट ले ली थी। यहाँ पे हमें पहले आधे आधे इंच की प्लेट्स लेनी है। प्लेट्स के दोनों साइड आमने सामने रहेंगे। जहाँ पे हमारी मैनी है, ये देखिए, यहाँ पे हमने डेढ़ इंच के प्लेट को ले लिया है और मैनी के बिल्कुल सामने प्लेट्स के दोनों साइड तैयार रहेंगे। ये देखिए, इस तरह से ये हमारा मैनी वाला साइड है सेंटर का और दोनों प्लेट्स आमने सामने हैं। ये देखिए, इस तरह से हमारी प्लेट्स कंप्लीट हो गई है और बेल्ट हमने पहले से ही तैयार कर लिया था। अब बेल्ट को अटैच करने का तरीका देखेंगे। ये देखिए, मैनी की जो सेंटर है उसके सेंटर में ही हमें नेफा फोल्डिंग पट्टी रखनी है और गोल राउंड सिलते हुए बेल्ट को अटैच कर लेंगे। आधे इंच पे स्टिच करते हुए हमें बेल्ट को लेना है।
बेल्ट हमारा अटैच हो गया है। अब यहाँ पे कॉर्नर पे हम पाव इंच के फासले पे दाब सिलाई चला लेंगे। पूरे राउंड पे हमें पाव इंच पे सिलाई लगा लेनी है। ये बेल्ट पे हमने सिलाई पूरी अटैच कर ली है। और ये देखिए सलवार की प्लेट्स और हमारा बेल्ट बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से हमने तैयार किया है। आपको अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।